देखिए भारत एट नाइन काबेंद चौहान के साथ भी खो दिया तो ऐसे में जब रशिया, जैपैन, इसराइल और पाकिस्तान तक समवेदना रख सकता है But for some strange reasons, भारत के अंदर बैठे कुछ लोग इस बात से खुश जहाँ जहाँ खबर छपी, वहाँ वहाँ वो लोग खुशी का तमगा लेकर खुशी जाहिर करते हुए नसर आए दर्शको भारत की पावन धर्ती पर ये पाकिस्तान के चीर लीडर्स को और ज़्यादा टॉलरेट नहीं किया जाना चाहिए केके मैंने अपनी एक फिल्म में बिल्कुल ठीक कहा है कि दुश्मन सिर्फ बॉर्डर के उस पार नहीं होता है, घर के अंदर भी होता है दीमक बनकर जीता है और दर्शको इन सभी को पहचानना हमारी भी जिम्मेदारी है वरना रोज हर रोज हर घर से अवजल निकलेगा, जैसा कि वो लोग कहते है, हर घर से सलजील इमाम निकलेगा, जैसा कि वो लोग कहते है जो देश को तोड़ने की बात करते हैं हर घर से उमर खालिद दिखलेगा जो कहता है कि भारत के टुकडे होंगे इंशालला इंशालला वरना हर घर में भारत के खिलाडियों की हार पर भारत में ही जश्ट मराए जाएगा वरना भारत के अंदर ही भारत की सेना के सर्वोच कमांडर के निधन पर बिशर महसी के साथ हसते बेखौफ नकाब हटे देश द्रोही अपने चेहरे दिखाएंगे और जब घरों से निकाले जाएंगे खीचे जाएंगे तब फ्रीडम अब स्पीच की बात है और इनके देश द्रोही कुन्बे के लोग तब ये कहकर रोएंगे कि एक कौम को टार्गेट किया जा रहा है देश द्रोही कौम को टार्गेट किया जा रहा है जिसका किसी धर्म, किसी मजभ से कोई लेना देना नहीं और हाँ दर्श को देश द्रोई होना या देश प्रेमी होना इसका किसी जात मत या पंथ से कोई लेना दिना ने मैं कुछ सनातनी हिंदू धर्म का उपासक हूँ सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया की बात करता हूँ कैमरे के पीछे खड़ा मेरा सयोगी इसलाम धर्म कानिया आई है और हम दोनों देश को सबसे पहले रहते हैं नेशन फॉस्ट नो कॉंप्रॉमाइस लेकिन कुछ लोग अपने देश द्रोही मनसूबों को सबसे पहले रखते हैं और अब उनको छोड़ना विल्कुल नहीं है अब उनको छोड़ना ठीक नहीं है कौन है ये लोग इनको पहचानना जरूरी है अब ये हमारे साथ वे एक वरिश्वत्रकार भी जोड़ेंगे लेकिन उससे पहले देखिए आप ये रिपोर्ट आथ दिसमबर की वो दो पहर जिस पहर देश ने अपने की योध्धा को खो दिया वो योध्धा जो देश की तीनो सेनाऊं का चीफ था वो योध्धा जिसके नाम से पाकिस्तान थर राता था वो योध्धा जिसके नाम से ड्रैगन भी डरता था वो योध्धा अब हमारे बीच नहीं रहा आज देश के पहले सीडियस जनरल विपिन रावत और उनकी पत्नी सहित ग्यारा वीरों का दिल्ली कैंट के बरार स्क्वैर पर अंतिन संस्कार किया है जनरल को उनकी दोरों बेटी रितिका और तारणी में मुखागनी दिया मुखागनी से पहले उनको सर्वोच सैन ने सम्मान दिया खिया उन्हें सत्रा तोपो की इस सलामी के साथ विदा किया खिया कि एम स्क्राणी थादी गाइब जनकी विदैने के साथ प्रॉट कि एम स्क्राणी के साथ एंकी के अगभ एंकी तोप्रणी प्रॉट यू तो एक यूद्धा का दुनिया से जाना शौरिकता भी उतना ही पल होता है जितना की शोग का लेकिन जाते जाते भी जनरल देश के गंतारों के पहचान करवाके गए जनरल विपिन रावत के निधन की खबर आते ही सभी समाचार चैनलों पर खबर को प्रसारित किया गया साथ ही सभी बैवसाइटों ने भी खबर को प्रसारित किया जब पूरा देश गंगील था उस वक्त गदार घर के भीतर जश्न मना रही थी सोशल मीडिया पर जनरल विपिन रावत के निधन के खबर वाले समाचारों पर कुछ लोग हसी वाली समाईली देने लगी अब उनकी सोच और मानसिक्ता किस घ्रणा का शिकार है ये तो कहना मुश्किल होगा लेकिन देश की सेना के सरवोच कमांडर के निधन पर खुश होने वाले कभी देश का भला नहीं सोच सकते ये भी एक सच है ऐसे लोग देश के लिए दीमक की तरह हैं जो घर के अंदर रहते हैं और धीरे धीरे देश को खाने का काम करते हैं ये शमतावान आतंकी है जो देश में किसी भी वक्त दहशत फैलाने का काम कर सकते हैं इनकी मानसिक्ता दिखाती है कि ये रहते तो भारत की धर्ती पर हैं लेकिन यहां रहते हुए नफरत की दिवारों से घिरे हुए हैं आज भारत एट नाइन के जरिए पूरा भारत एक मांग कर रहा है कि ऐसे गदारों को चिनित किया जाना चाहिए ऐसे गदारों को पकड़ा जाना चाहिए और देश के सामने लाना चाहिए साथ ही देश द्रोह का मुकदमा भी होना चाहिए जैसा कि राजस्थान की टोक पुलिस ने देश से नफरत करने वाले जवाद खान के साथ किया है उसके खिलाफ पुलिस सकती के साथ जाच कर रही है और आगे की कारवाई में जुटी है लेकिन समझना जरूरी है कि वक्त वक्त पर ये देश द्रोही बेखौफ होकर देश के खिलाफ जहर उगलते रही है अब इन पर कानूनी डंडा चलाने की जरूरत है दर्शको जब भारत क्रिकेट मैच में हारता है तो कुछ लोग देश के अंदर पठाखे फोलते है दर्शको जब हमारे देश के सर्वोट चिस्यनिक की मौत होता है तब कुछ लोग स्माईलिया बनाते हैं खुश होते हैं मज़ाग दरशुको जब पुल्वावा के अटैक्ट्स हुए थे तब भी इसी तरह के कुछ लोग देश में देखे गए थे लेकिन हाँ ये लोग जब सर्जिकल स्राइट्स होती है तब उसमें सबूत मांगने के लिए सबसे आगे आकर खड़े होते हैं जब अफजल गूरु की बात होती है तो सबसे आगर आकर खड़े होते हैं जब असम को भारत से अलग करने की बात हो जाती है तो भी सबसे आगे यही लोग नारे करते हैं कौन है ये लोग इनको क्यों ना पहचाना जाए इनको क्यों ना माना जाए कि ये देश के अंदर भीतर बैठे दीमक है लड़ाई तो बाहर वाले दुश्मनों से भी है और घर के अंदर घुसे हुए दीमकों से तो ये लोग कौन है और इनको कैसे पहचाना चाहिए इस पर जादा चर्शा के लिए मेरे साथ वरिश्पतकार एके मिशा साहब जुड़ गया है एके मिशा साहब आपका बहुत-बहुत स्वागत है न्यूस वर्ड इंडिया पर धन्यवाद धन्यवाद एके मिशा साहर ये जानना चाहूँगा कि ये कौन लोग है जो भारत की अगर क्रिकिट के मैच के दौरान हार होती है तो पठाखे फोड़ते हैं पुलवामा अटैक्स होते हैं तो भारत की जो सैना है उसको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं सर्जिकल स्ट्राइक्स होती है तो सबूत बांगते हैं ये कौन लोग है उनकी सजा क्या है कब तक इन लोगों को इसी तरीके से फलते फूलते रहने दिया जाएगा देखें सबसे पहले तो आपके चैनल के माध्यम से स्टीडियस स्टी विपिन रावत जी को मेरी सरधांजली है साथ में और भी जितने जवान सहीद हुए है सब को कोटी कोटी नमन है अंतिन प्रणाम है मैं आपको यह बोलना चाहूँगा यह कोई नए लोग नहीं है जनाब अगर आप जा करके फुड़ा पहले देखिए और हजारों साल इतिहाज को आप देखिए तो मैं आपको बताना चाहूँगा यह वो लोग है जिनको आप बोल सकते हो कि मीर जाफर है यह वो लोग है जिनको बोल सकते हो जैचंद है अगर यह मीर जाफर या जैचंद नहीं है तो कंसक्तम उनकी यह नाजाज अवलादे जरूर है जिनके खून में इस देख का रंग नहीं बहता है तो ये उनकी नाजायज अउलादे हैं ये वही लोग हैं जिन्होंने अंग्रेजों की पुलिस को बताया था कि चंदर शेखर आजाथ कहां पेड़ के नीचे बैठे हुए हैं प्रियाग राज में ये वही लोग हैं जिन्होंने जहासी की रानी के बारे में इंफॉर्मेशन कि जहासी की रानी क्या कर रही है और वो वीरगती को प्राप्त हुई थी रही बात इनका इलाज क्या हो जड़ा पीसेर से काऊंगा नरोद करूंगा थोड़ी से आवाज बढ़ा दीजिए थोड़ी से आवाज को अगर बढ़ा सकें तो देखें मैं आपको ये बता रहा थ कि ये वही लोग हैं आप इनको जैचंद बोलिए आप इनको मीर जाफर बोलिए अगर जैचंद या मीर जाफर नहीं बोलते हैं तो ये उनकी नाजायज ओलादे हैं बेशर्म ओलादे हैं जिनके जो है रगों में इस देख का खून इस देख का रंग नहीं बढ़ता है ये कहने में कोई शर्म नहीं है मैं आपको पताता हूँ कि ये वही लोग है ऐसे लोग पहले भी भांसी की रानी की मुख़़ी इनहीं लोगों ने की थी शहीद चंद सेखर आजाद की मुख़़़ी इनहीं लोगों ने की थी और इवे जब भगत सिंग वगड़ा जैसे रोगों को फासी हो रही थी तो इनके बाप दादा वहां पे भी पड़े हुए थे और खुशिया मना रहे थे इतने बेशर्म एक बेसर्म नसल इस देस में एक बेसर्म खून जो है बेसर्म नसलों के अंदर बाह रहा है हजारों सा से और जो इस देश को भारत माता को बार बार पीड़ा दे रहा है सबसे इंपोर्टन चीज़ यह है कि हम पहले भी नहीं जागे हम पहले भी नहीं चेते और अधी भी यह चीज़े इसने जड़ले से हो रही है आज जहां पूरा देश तो छोड़िये विदेशों के लोगो इनको प्रणाम कर रहे हैं और उनका यश्गान कर रहे हैं और अपने ही देश के ऐसे बेश्रम एक ऐसी नसल पड़ी हुई है जो कि शोशल मीडिया पर पठाके फोल्ड ही है और डिफरेंट डिफरेंट तरीके के मजाथ वाले इमोजी खुलन खुला लिख रहे हैं इस हुआ क्या जब हमारे देश की जंता जागरूख थी तब ऐसे लोगों के उपर अंकुस लगा रहता था था मैं आपको एक उधारण देता हूं राजा शत्रसाल उन्होंने सड़क पे ही वो घटना में डिटेल नहीं रता हूँगा एक आदमी का सरकनम कर दिया वो भी ऐसे ह ही लोगों को तो सबग सिठाया महाराजा चात्रपती शिवाजी महाराज ने क्या किया ऐसे ही लोगों को सबग सिठाया सवाल यह है कि यह ऐसे लोग मक्षर की तरह केड़े मकोनों की तरह इसलिए बढ़ते चले जा रहे हैं कि जरूरत से ज़्यादा यहां पे इन लोगों का ऐसे लोगों का तो मैं ये बोलूगा सरतन से जुदा होना चाहिए इनका कोई लाज नहीं है इनके नसों में गंदा खुन बह रहा है यह कि इनके मिश्राजी होता क्या है कि जब इनसे पूछो कि यह क्या है तो फ्रीडम अफ स्पीच का जो इनका एक मैया चला स्पीच के भरोसे लोग बैठे हुए थे कि फ्रीडम अफ स्पीच है ये है वो है बहुत अच्छे तरीके से मैनेज किया गया और शोशल मीडिया के थूई वहां ऐसे लोगों की पहचान की गई जो भारत सरकार की खाते थे सरकारी नौकरियों में थे लेकिन काम भारत सरका कि खिलाफ कर रहे थे देश के खिलाफ कर रहे थे उनस-कर पक्के तरीके से किया गया उत्तर प्रदेश में यहां के जो भी मुख्यमंत्री हों किसी भी पाल्ट के होगो पाकिस्तान के गीतने पे पटाके खोरने पर उनस-का अच्छे से बाक भीरत गीजीं लिप misleading और tô जो बहुत चिलाते हैं, इस चीज में मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि चाहे सरकार हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, सुवो मोटो का अपना पालम करते हुए, उनके पास भी अधिकार है, उनके पास भी पावर है, उसका प्रयोग करते हुए, शोशल मीडिया पे ऐसे जितने इल उनके पावरिकषा, रद की जाए या त्रभाव हीन कर दिया जाये, इनके वो टइंग डाइट जो है छीन लिये जाये, किसी भी इलेक्शन में किसी सरकारी नौकरी, पेleेट नौकरी या जो सरकारी सहाइता मिलती है, उन सारे सहाइता, उन सारे सहाइतां से इन लोगों ग पहले पेरेक्टर उनका देखना चाहिए उनको जो है सरकारी साहता सरकारी सुविदाओं टैक्स पेर के पैसों से ही हमने हमने अपना फून पतीना भाकर पैसा के पैसा तो छोड़ी है। करके एक ऐसा वीर जवान जो है पैदा होता है ये तो उन माओं का भी मदा पुड़ा रहे हैं जिन्होंने ऐसे वीर जवानों को पैदा किया हुआ है इनको सोसाइटी में रहने का अधिकार नहीं है सारे एक नागरित के जो सामान में मूलबूत अधिकार होते हैं उन सारे पत्रकारता का लंबा अनुबव है दो हजार बारा तेरा की बात करो तब ही से सोशल मीडिया इतना ज्यादा प्रभावशाली हुआ उससे पहले ये लोग तो काफी वर्षों से इसी तरीके से काम कर रहे होंगे उससे पहले इनको पखड़ना भी मुश्किल था अब तो पह जाफर और जैसंद का नाम लिया ये हजारों साल से यहाँ पे कुछ ऐसे गंदे खून है जो की रगों में बहर है और पीडी दर पीडी वो चलते आ रहे हैं और भी بहुत सारे हजारों साल पहले के उधारन है जिसकों की बताया अदार सकता है तब आली है सोशल मीडिया ये पता नहीं चलती थी, शोशल मीडिया के कारण तो अब तो सारी चीज़े डाकुमेंटेड है केवल भारत के सरकार कोई नहीं पब्लिक को और इसके साथ-साथ पूरी दुनिया को पता चल रहा है कि ये कौन लोग है, electronic मीडिया पते शोशल मीडिया पे इनकी सारी एक्किविटी रिकॉर्डेड है और नोट है तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है कि बड़े आसानी से ऐसे गंदे फून को बिना DNA टेस्ट किये हुए पहचाना जा पता है और मैं उमीद करता हूँ कि भारत सरकार या प्रदेश की सरकार है जो स्वेंस्टिव होंगी चाहे बीजेपी की हो, चाहे पॉंग्रेस की हो चाहे जो भी हो अगर वहां के मुक्यमंत्री को उनके पूरे शरीर में अगर एक रप्टी बर एक बूढ़ भी खून अगर इस देश का होगा तो वो इस पे एक्शन जरूर लेंगे और उसको इन लोगों को छोड़ेंगे नहीं चाहे तिपी भी इस टेट में हो बिल्कुल और एके मिशा साब एक और चीज़ है कि जब भी इनको काफी लोग जो है कि अगर तर्गे शनातन को किया जा रहा है तो उसको बोलने में क्या है तो क्या ये बोला जाए कि जो हमारे सीडिये साहट सहीद हो गए या हमारे सहीद हो गए सावरफ कालिया की गटना जो हमारे वीर जमान थे उनके शरीर के साथ क्या हुआ था अगर ये उसको धर्म के साथ कर रहे है तब तो ये और बड़ा गुना है ये अच्छम में गुना है इसका मतलब है कि वह इतले खुश हो रहे है कि वह सनातनी था वह हिंदू था एक मेजाल्टी को टार्गेट कर रहे है जो लाखों साल से यहां पे परंपरा है तब तो यह बिल्कुल अच्छा म्या अफराद है इनको छोड़ना ही नहीं चाहिए अगर वो उसमें धर्म का एंगल देखते है फीर्था से, शहादत से कौन से धर्म का या देश प्रेम से कौन से धर्म का क्या रिलेशन है कौन सा धर्म, अगर कोई भी धर्म अच्छा है तो वो कौन सा धर्म ये बोलता है कि आप अपनी देश की रक्षा मत करिये या कौन सा धर्म बोलता है कि आप गद्दार बन जाइए जो धर्म ये बोलता है कि आप जिस देश में रहते हैं उसके साथ गर्दारी करिए, उनके साथ यही होना चाहिए था, जो राजा शक्तर साल में किया था, 14 साल के उम्र में, जो सिवा जी ने किया था, इससे नीचे तो न्याए हो गा ही नहीं, इससे नीचे आप करते हैं, तो यह बोल करके जी अभी कि कुछ पीडियों में, कुछ फैमिलीज में पीडी दर पीडी चल रहा है, और उसको साथ करना, शिरावेद एक टेक्नीक होती है, आईवेद में, वो करना बहुत जरूरी है, जब तक रक्त का शुब्धी करन नहीं होगा, ऐसे निकम्ने लोग, ऐसे बेशर्म लोग, यहा खुलकर बता दी, कि इस देश में, यह जो लोग है, जो तरीके के कारनामे करते हैं, बेशर्मी के इंतहाई करते हैं, देशद्रो करते हैं, उनके लिए क्या है, तो उनके लिए यह है, कि उनके नागरिक्ता के राइट्स चीने जाने चाहिए, जिससे कि ऑटोमेटिकली, उ वो बच्चे हैं, वो भटके हुए नौजवान हैं, वो तो महिला थी, वो तो छोटा सा बच्चा था, वो तो हेड्मास्टर का बेटा था, ऐसा कुछ नहीं है, यह सब स्लीपर सेल हैं, यह सब किसी और देश से, किसी और मकसद से अपना प्रेम सदव दिखाते रहते हैं, और ऐसे लोगों को, जितना जल्दी हो सके, जितनी जल्दी किया जा सके, नूट्रलाइस करने की जरूत है, यह हमारे देश के नहीं हो सकते, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता, कि जिनके मन में, हमारे देश के खिलाव जहर हो, और वो बात करते हो, देश प्रेम की, यह लोग कह केते हैं कि don't doubt my nationalism हमारे nationalism को doubt मत करिए हमारी देश भक्ति को doubt मत करिए उनके social media accounts आज कल सब कुछ बया करने लगे हैं good night see you on Monday शुक्रिया देखिये भारत at 9 काबेंद चौहान के साथ